अस्सलाम वालेकुम everyone, I hope you all are fine and doing great. Welcome back to my channel. आज हम Ramadan Special में बनाएंगे liquid dough के साथ spring roll sheets. आप इसे बहुत इजीली घर पर बना सकते हैं, बस कुछ टिप्स और ट्रिक्स को आपको फॉलो करना होगा, तो उसके लिए आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलें फिर इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Spring roll sheets के लिए liquid dough तैयार करेंगे। उसके लिए हमें सिर्फ दो इंग्रेडिएंट्स चाहिए। तो यहाँ पर मैंने एक कप मैदा लिया और एक कप ही मैंने पानी लिया। तो यहाँ पर आपने ये ध्यान रखना है कि जिस कप से मेजर करके आप मैदा लेंगे उसी कप से मेजर करके आपने पानी भी लेना है। तो इक्वली मेजर करके हमने मैदा और पानी एक एक कप ले लिया है। अब हम एक बोल ले लेंगे और उसमें मैदे को सिफ्ट कर लेंगे। मैदे को अच्छे से सिफ्ट करने के बाद हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे और विस्कर की हेल्प से हम इसे विस्क कर लेंगे और बिल्कुल लम्स फ्री हम liquid dough ready कर लेंगे। अच्छे से विस्क करने के बाद हम एक और बॉल ले लेंगे और इस सारी liquid dough को स्टेन कर लेंगे एक बार अच्छे से, ताकि इसमें अगर कोई लम्स वगैरह है तो वो निकल जाए। स्टेन करने के बाद spring roll sheets बनाने के लिए हमारी liquid dough बिल्कुल रेडी है। अब हम इससे spring roll sheets बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक फ्राई पैन ले लिया है। तो ये देखें, ये बिल्कुल ठंडा फ्राई पैन है और साथ ही मैंने यहाँ पर मेजरिंग कप ले लिया है जिससे मैं liquid dough को पोर करूँगी पैन के अंदर। तो यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप लिया है, इससे मैं liquid dough लेकर पैन में डाल लूँगी। और अब हम इस तरह से पैन में सारी liquid dough को फैला लेंगे। किसी भी चम्मच या स्पैचुला का हमने यूज़ नहीं करना, बिल्कुल इसी तरह से हम फ्राई पैन को घुमाते जाएंगे और ये पूरी liquid dough जो है वो इसके अंदर फैल जाएगी। एक और बात बताती चलूँ, यहाँ पर मैंने फ्राई पैन को बिल्कुल भी किसी भी चीज़ से ग्रीस नहीं किया। जस्ट आपने एक फ्राई पैन लेना है और इसमें liquid dough पोर कर देनी है और ना ही फ्राई पैन आपका गर्म होना चाहिए, ठंडे फ्राई पैन में आपने डालनी है। तो ये देखें, सारे लिक्विड बैटर को मैंने इस तरह से फैला लिया है पैन में। अब बारी आती है कि हमने इसे पकाना किस तरह से है। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन में पानी ले लिया। पानी में आप देख सकते हैं कि बॉयल आ रहा है। तो इसी तरह से आपने भी पानी में बॉयल आने देना है और जब पानी में बॉयल आने लग जाएगा तो फ्राई पैन जिसमें हमने liquid dough अपनी पोर की है वो हम इसके ऊपर रखेंगे। फ्लेम आपने मीडियम पर रखना है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये पक गई?
तो जब
जब ये पकने लगेगी तो इसका कलर जो है वो ट्रांसपेरेंट में होना शुरू हो जाएगा और नीचे से पैन जो है वो नज़र आने लग जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि ये देखें, ये ट्रांसपेरेंट सा होने लग गया है। तो जब ये सारा ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तो साइड्स इसकी जो है वो सेपरेट होने लग जाएंगी पैन से। तो ये देखें, यहाँ पर ये सारा ट्रांसपेरेंट हो गया और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इसकी साइड सेपरेट होती नज़र भी आ रही है पैन से। तो जब इस तरह से होने लग जाएंगी तो हम पैन हटा लेंगे और इस तरह से बहुत ही एहतियात से हम सारी रो-, spring roll sheet को पैन से सेपरेट कर लेंगे।
तो ये देखें, इस तरह से बिल्कुल आराम से आपने Spring Roll Sheets को पैन से इस तरह से सेपरेट कर लेना है। बिल्कुल ही आसानी से ये हो जाती है, बहुत ज़्यादा खींचना नहीं है वरना आपकी Spring Roll Sheet टूट भी सकती है। और कोई कपड़ा बिछा लेना आपने इस तरह से और Spring Roll Sheets को बनने के बाद आपने इस तरह से कपड़े पर डाल देना ताकि इसकी जितनी भी भाप है वो निकल जाए और मॉइस्चर जो है वो कपड़ा एब्जॉर्ब कर ले। और जब आप दोबारा पैन में लिक्विड पोर करें तो आपका पैन ठंडा होना चाहिए। अगर गर्म होगा तो लिक्विड आपका अच्छे से पोर नहीं होगा, बल्कि वहाँ पर डालते ही पकना शुरू हो जाएगा। तो ये देखें, यहाँ पर एक कपड़ा बिछा कर मैंने सारी Spring Roll Sheets इसके ऊपर रख ली हैं। अब मैं आपको बताऊंगी कि आप इन Spring Roll Sheets को स्टोर कैसे कर सकते हैं। तो आपने एक Spring Roll Sheet लेनी है और इसके ऊपर इस तरह से मैदा डस्ट कर लेना है और उसके बाद हम इसके ऊपर दूसरी Spring Roll Sheet रख लेंगे और दोबारा से यही प्रोसीजर रिपीट करेंगे, मैदा डस्ट करेंगे और ऊपर Spring Roll Sheet रख लेंगे। और इसके बाद हम इसे जिप लॉक बैग में डालकर वन टू टू वीक्स के लिए फ्रीज़र में रख के स्टोर कर सकते हैं। ये था स्टोर करने का तरीका। अब हम इसे Spring Roll बनाएंगे और इन्हें फ्राई करेंगे। तो रोल बनाने के लिए हम यहाँ पर Spring Roll Sheet ले लेंगे और इसमें हम फिलिंग ऐड करेंगे। टू टू थ्री टेबल स्पून हम फिलिंग भर के ऐड करेंगे या जितनी भी आप ऐड करना चाहें इसमें ऐड करें। उसके बाद हम इसे दोनों साइड से फोल्ड कर लेंगे और फिर इसे नीचे से फोल्ड करते हुए इस तरह से एंड तक रोल कर लेंगे। लास्ट पर हम इसके एजेस पर इस तरह से स्लरी लगा लेंगे और इसे रोल कर लेंगे इस तरह से। स्लरी बनाने के लिए मैंने टू टेबलस्पून मैदा लिया था और इसमें one and half tablespoon water add करके इसे अच्छे से मिक्स कर लिया था और हमारी स्लरी रेडी हो गई थी। अब हम बाकी के रोल्स भी इसी तरह से बना लेंगे और फिर इसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने का तरीका बिल्कुल सेम है, जैसे हम बाकी चीज़ें फ्राई करते हैं, समोसे रोल वगैरह, वैसे ही इसे भी फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने एक कढ़ाई में ऑयल ले लिया। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें हम रोल ऐड करेंगे। इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर हम क्रिस्पी होने और गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे। साइड्स हम इसकी चेंज करते रहेंगे ताकि सभी साइड्स पर इक्वली कलर आए। तो यहाँ पर मीडियम फ्लेम पर हमने इन्हें फ्राई किया है क्रिस्पी होने और गोल्डन ब्राउन कलर आने तक। तो ये अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। बाकी भी इसी तरह से फ्राई करेंगे और इन्हें सर्व करेंगे। तो हमारे बहुत ही ज़बरदस्त Spring Roll रेडी हैं, बहुत ही ज़बरदस्त बने हैं, बहुत ही आसान तरीके से हमने इसकी Spring Roll Sheets बनाई थी। आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करना मत भूलिएगा। तो उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करें। मिलते हैं Ramadan Special की किसी न्यू और मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा and always remember that homemade is the best.